हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। KASTURBA GANDHI BALIKA VIDYALAYA में रिक्रूटमेंट आई है और इस बार एक नहीं बल्कि तेरह नए KASTURBA GANDHI BALIKA VIDYALAYA से आपको रिक्रूटमेंट देखने को मिलेगा। बाय द वे, कुछ दिन पहले भी मैंने दो तीन अलग अलग ज़िले से रिक्रूटमेंट की अपडेट आपको दी है। बाय द वे, आप उन वीडियोस को नहीं देख पाए हो ना, तो क्या करना है, आपको चैनल के प्लेलिस्ट पे जाना है। वहाँ पे KASTURBA GANDHI BALIKA VIDYALAYA के ऊपर मैंने एक लिस्ट बना दिया है जहाँ पे पूरी की पूरी जितनी भी KASTURBA GANDHI BALIKA VIDYALAYA से कट ऑफ, मेरिट, रिजल्ट या फिर नए रिक्रूटमेंट की आई है वीडियो, वो वहाँ पे आपको मिल जाएगी, एक साथ सारी मिल जाएगी। तो वहाँ से जाकर आप चेकआउट कर लीजिए, देख लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा प्लेलिस्ट के, वहाँ से आप जाकर उसे देख सकते हो। तो जो तेरह नए KASTURBA GANDHI BALIKA VIDYALAYA से रिक्रूटमेंट आई है उसकी आखिरी डेट दोस्तों दो अगस्त दो हज़ार तेईस है। एक और बात, अगर कोई भी पुरुष यानी मेल कैंडिडेट या फिर मेल एस्पिरांट इस वीडियो को देख रहे हैं, वो वीडियो को देखकर वापस जा सकते हैं, देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ फीमेल के लिए ही जो है ये पोस्ट अप्लीकेबल है, महिलाओं के लिए ही जो ये पोस्ट अप्लीकेबल है। अब बोलोगे ये भेदभाव क्यों, सरकार से पूछिए, मुझे नहीं पता। जो रिक्रूटमेंट आई है उसकी जानकारी मेरा देना काम है आपके तक। और देखिए एक और बात है, इसकी जो पीडीएफ है फॉर्म भरने की, वो पीडीएफ है नहीं, क्योंकि मैंने न्यूज़पेपर से ये कटिंग निकाली हुई है। पीडीएफ पुराने वाले किसी भी फॉर्म का आप जो है चैनल के टेलीग्राम चैनल के पीडीएफ सेक्शन में खोजोगे, आई मीन फाइल के सेक्शन में ढूंढोगे तो आपको मिल जाएगा, तो उसे ही भरकर आपको भेज देना है। सारे के सारे फॉर्मेट एक ही होते हैं। चलिए, आप जिस जिला से इस वीडियो को देख रहे हैं, जिस जनपद से इस वीडियो को देख रहे हैं, नीचे कमेंट करके उस जिला का नाम जरूर लिख दें, ताकि जब भी आपके ज़िले से रिक्रूटमेंट आए ना, उसकी जानकारी आपको मैं दे सकूँ। देखिए कौन कौन सी पोस्ट आई है वो मैं आपको दिखा देता हूँ एक एक करके। देखिए जो पोस्ट आई हुई है वो मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ से देखो, गणित शिक्षिका की रिक्रूटमेंट आई है। अगर आपका सब्जेक्ट गणित है तो वीडियो देखिए। विज्ञान है, हिंदी संस्कृत है, सामाजिक विषय है, अंग्रेजी है, उर्दू है, कंप्यूटर है, स्काउट गाइड, शारीरिक शिक्षा है, कला क्राफ्ट है। देखिए और भी रिक्रूटमेंट है। मुख्य रसोईया, सहायक रसोईया, चपरासी की रिक्रूटमेंट यहाँ से आपको देखने को मिलेगा। अगर आप इनमें से कोई सब्जेक्ट आपका है तो ही इस वीडियो को पूरी तरह से देखें। बाय द वे, अगर आपका बीएड नहीं है वीडियो मत देखिए, जेबीटी टेट वाले को ये लेते नहीं है। बीएड वाले बात मैंने कर दी क्लियर। इसके अलावा टेट भी पास होना ज़रूरी है, अगर आपका टेट है तो ही इस वीडियो को देखिए। एक और बात, आपको जो सैलरी है वो बाईस हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पे दिया जाएगा। अगर आप इन सारे क्राइटेरिया में लगता है कि ठीक है भैया अच्छी खासी सैलरी है, यहाँ पे काम कर लेंगे, और ये तीनों क्राइटेरिया को अगर आपको समझ में आ रहा है तो पूरी वीडियो देख लीजिए। तो चलिए सबसे पहले गणित के साथ स्टार्ट करते हैं। पीसीएम से आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इसके साथ अगर आपने ग्रेजुएशन करा है आपका काम बन जाएगा। टोटल सात वैकेंसी आई हुई है, चार जो है अनरिजर्व्ड है, दो अनुसूचित जाति के लिए और अनुसूचित जनजाति के लिए जीरो, यहाँ पे एक भी वैकेंसी नहीं है। एक वैकेंसी अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए है। चलिए आगे देखते हैं अगले विषय के लिए।
विज्ञान अगला सब्जेक्ट है जेड बी सी यानी कि जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री अगर आपका ग्रेजुएशन है, बीएड है, टेट है, आप एलिजिबल हो जाते हो अपने आप। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा हूँ मैं, <laughs> आई मीन अगले सब्जेक्ट की ओर। हिंदी और संस्कृत है अगला सब्जेक्ट, और इसके लिए हिंदी या संस्कृत से अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है, टेट और बीएड कर रखा है, बाईस हज़ार रुपये सैलरी दी जाएगी। दो अनरिजर्व यानी कि यूआर जनरल के लिए सीटें हैं, एक सीट अनुसूचित जाति के लिए, एक अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के लिए, यानी कि टोटल पोस्ट आएगी चार। इसी तरह से एसएसटी सब्जेक्ट में देखिए, अगर आपने ज्योग्राफी, हिस्ट्री या सिविक्स से इन तीनों में से कोई एक विषय से ग्रेजुएशन करा है, आप यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हो एसएसटी टीचर बनने के लिए। टेट होना ज़रूरी है, बीएड होना ज़रूरी है, सैलरी बाईस हज़ार। यहाँ पे जनरल के लिए एक भी पोस्ट नहीं है, एक पोस्ट है अनुसूचित जाति के लिए और एक ही पोस्ट है, कुल टोटल जो पोस्ट है वो एक ही है। आगे देखिए, अंग्रेजी शिक्षिका के लिए जो रिक्रूटमेंट आई है वो है अंग्रेजी से ग्रेजुएशन, साथ में बीएड, साथ में टेट होना जरूरी है। बाईस हज़ार रुपये पर मंथ दिया जाएगा। टोटल वैकेंसी है दो, और यूआर यानी कि अनरिजर्व्ड कोई भी इस फॉर्म को भर सकता है, उनके लिए दो सीटें रखी गई है। उर्दू शिक्षिका के लिए भी रिक्रूटमेंट है, तेरह हज़ार दो सौ रुपये आपको दिया जाएगा। बीए उर्दू से होना चाहिए, एलटी या बीटी या बीएड कर रखा है, काम आपका बन जाएगा, टेट की ज़रूरत नहीं है। सैलरी आपको तेरह हज़ार दो सौ रुपये। कंप्यूटर शिक्षिका के लिए अंठानवे सौ रुपये पर मंथ दिया जाएगा। P G D C A, B C A या बी एस सी से कंप्यूटर किया है, काम आपका बन जाएगा। टोटल सात वैकेंसी है, पाँच है जनरल कैटेगरी के लिए, दो है अनुसूचित जाति के लिए। आगे देखिए, स्काउट गाइड एवं शारीरिक शिक्षा के लिए अंठानवे सौ रुपये आपको दिया जाएगा। B P Ed, C P Ed, D P Ed अगर आपने कर रखा है तो यहाँ पे काम कर सकते हो आप। अंशकालिक शिक्षिका कला क्राफ्ट एवं संगीत के लिए रिक्रूटमेंट आई है। ग्रेजुएशन अगर आपका हो चुका है और प्रशिक्षण आपने लिया है, अंठानवे सौ रुपये पर मंथ दिया जाएगा। मुख्य रसोईया, सहायक रसोईया के लिए जो है एट पास होना ज़रूरी है। चपरासी चौकीदार के लिए भी एट पास होना ज़रूरी है। देखिए, हर के लिए जो आई हुई है सैलरी वो अलग अलग है। उनहत्तर सौ रुपये आपको मुख्य रसोईया के लिए, इक्यावन सौ पचहत्तर रुपया सहायक के लिए और चपरासी के लिए पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये और चौकीदार के लिए भी पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये दिया जाएगा। ये वैकेंसी कहाँ से आई है, यहाँ से देख लो, Aligarh dot N I C dot N dot in पर जाकर आप देख सकते हो। दो अगस्त दो हज़ार तेईस को इसकी आखिरी डेट है। चालीस रुपये का डाक टिकट अंदर में दो लिफाफा है, अपने नाम पता के साथ लिख दें तभी आप भेजें। और याद रखिए, जो बड़ा सा लिफाफा आप भेजोगे ना, वो स्पीड पोस्ट से या फिर निलंबित डाक के द्वारा ही भेजना है आपको। चलिए, क्लियर हो गई बातें। अलीगढ़ किसके लिए फेमस है, अगर वीडियो आपने यहाँ तक देखी है ना तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। अलीगढ़ जो कि यूपी में है, किस लिए प्रसिद्ध है, नीचे कमेंट करके जरूर बताएँ। यहाँ से आप वीडियो की पूरी जानकारी आपको मैंने दे दी है। जिले का नाम जरूर लिख लें। ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। एक्चुअली ये पीडीएफ नहीं, ये इमेज है जो कि मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। नीचे कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.